हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर Badal educational guru। आज की वीडियो में वैसे तो आपको थंबनेल देख के पता ही लग गया होगा कि इस यह वीडियो किसके लिए बनाया गया है। तो यह वीडियो स्पेशल आपके लिए बनाया गया है कि कि बहुत ही कम दिनों में, यानी 10 दिन में बीएससी नर्सिंग entrance exam की तैयारी कैसे करें, तो वो सारी जानकारी देंगे हम आपको इस वीडियो के माध्यम से कि बीएससी नर्सिंग entrance exam की यानी 10 दिन में तैयारी कैसे करें, 10 दिन में तैयारी कैसे करें और कौन-कौन सी सब्जेक्ट को कितने घंटे पढ़ें, तो वो सारी जानकारी देंगे हम आपको इस वीडियो के माध्यम से। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। इस वीडियो को हम ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, कुछ ही शब्दों में कम टाइम में हम समझा देंगे बिना टाइम लॉस किए हुए। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहली बात दोस्तों, ध्यान देने ध्यान देने योग्य बात, आप लोगों को डिमोटिवेट नहीं होना है। आप लोगों को डिमोटिवेट नहीं होना है। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंटों के कमेंट आ रहे थे हमारे पास, कम से कम पंद्रह लोगों के कमेंट आ चुके हैं टेलीग्राम पर और व्हाट्सएप पर। पंद्रह लोगों के कमेंट आ चुके हैं कि सर हम डिमोटिवेट हो रहे हैं, तो कोई उपाय बताओ क्या होगा। आपको बिल्कुल डिमोटिवेट नहीं होना है, बिल्कुल भी घबराने वाली ज़रूरत नहीं है आपको। क्यों घबरा रहे हो आप, पहले तो ये बताओ हमें। आपको घबराने वाली बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जैसे आपने ट्वेल्थ में एग्ज़ाम दिया था वैसे ही आपका जो बीएससी नर्सिंग entrance exam होगा ऑफलाइन, वो उसी तरह होगा। इसीलिए आपको घबराने वाली बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जैसे आप ट्वेल्थ में गए थे वैसे ही आपको जाना है बीएससी नर्सिंग entrance exam देने के लिए। पहली बात तो ये है आपका। बस फ़र्क इतना सा है कि वहाँ आपको कॉपी भरनी पड़ती थी, थ्योरी लिखनी पड़ती थी क्वेश्चन की, यहाँ आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए जाएंगे, एमसीक्यू क्वेश्चन दिए जाएंगे यहाँ पर आपको। तो उसमें क्या है, ओ ओ एम आर सीट आएगी तो ओ एम आर सीट भरनी है आपको वहाँ। ऐसा कोई प्रेशर नहीं होता है बीएससी नर्सिंग entrance exam के अंदर कि किसी का दबाव हो कोई। जैसे आप ट्वेल्थ क्लास में गए थे वैसे ही जाना है आपको यहाँ पर भी entrance exam देने के लिए, ट्वेल्थ की तरह ही जाना है। बट फ़र्क इतना सा है कि वहाँ थ्योरी लिखते थे, यहाँ थ्योरी नहीं लिखनी है, यहाँ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे। दूसरी बात मेरे भाइयों, दूसरी बात ध्यान देने की बात यह है कि बीएससी नर्सिंग entrance exam के अंदर आपकी तीन सब्जेक्ट होती हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। तो आपको तीनों सब्जेक्ट ही पढ़नी है। फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी के अंदर से ही आपको क्वेश्चन बन के आते हैं बीएससी नर्सिंग entrance exam के अंदर।
ये तीनों सब्जेक्ट कैसे पढ़नी है मैं बताऊँ आपको, बहुत ही कम दिन में यानी दस दिन में कैसे पढ़नी है। ज़्यादातर स्टूडेंटों की जो बायोलॉजी होती है वो बायोलॉजी स्ट्रॉन्ग होती है, बहुत ही ज़्यादा मजबूत होती है और पकड़ भी अच्छी रहती है बायोलॉजी पे। तो बायोलॉजी के चक्कर में क्या है, बहुत से स्टूडेंट फिजिक्स को पीछे छोड़ देते हैं, फिजिक्स को पीछे छोड़ देते हैं, फिजिक्स पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं, इसीलिए उनके BSc nursing entrance exam में कम मार्क्स आते हैं। और मैंने देखा भी है, जितने भी यूट्यूब चैनल हैं, चाहे स्टडी विद देव सर का हो, चाहे विजय पुनिया जी सर का हो, चाहे हमारा Badal educational guru YouTube channel हो, चाहे अदर यूट्यूब चैनल हो, उन पर मैंने काफ़ी स्टूडेंट देखे हैं बायोलॉजी की क्लास ज़्यादा अटेंड करते हैं। और बायोलॉजी की क्लास मैंने जितनी भी देखी है उन पर व्यूज़ भी काफ़ी आते हैं। कोई सी भी यूट्यूब चैनल देख लो, उस पर भी मैं काफ़ी देखता हूँ तो व्यूज़ भी काफ़ी पहुँच जाते हैं, वन के टू के पहुँच जाते हैं। तो इसलिए बायोलॉजी पे बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। ऐसा नहीं है बायोलॉजी को आपको ध्यान देना है, पकड़ करनी है, बट फिजिक्स केमिस्ट्री पर भी आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि फिजिक्स केमिस्ट्री आपकी मजबूत होंगी तो ही आप BSc nursing entrance exam को क्रैक कर पाओगे। अगर आपकी BSc nursing entrance exam के अंदर फिजिक्स और केमिस्ट्री मजबूत नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते BSc nursing entrance exam के अंदर। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो BSc nursing entrance exam होता है उसमें आपका जो फिजिक्स होता है, फिजिक्स की ज़्यादा से ज़्यादा आप न्यूमेरिकल निकालो, न्यूमेरिकल प्रश्न निकालो, न्यूमेरिकल काफ़ी ज़्यादा आते हैं बनकर। आपका जो फिजिक्स होता है उसमें से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं न्यूमेरिकल्स के, न्यूमेरिकल्स के प्रश्न बनकर आते हैं फिजिक्स के अंदर। तो ज़्यादा से ज़्यादा फिजिक्स पर ध्यान दो। और जिनकी फिजिक्स और केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों ही मजबूत हैं तो वो तीनों ही सब्जेक्टों को धीरे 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 निकालते जाओ, यानी दस दिन धीरे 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 तैयारी कराते जाओ। और वैसे भी आपकी काफ़ी अच्छी तैयारी हो रही है जो यूट्यूब चैनलों के द्वारा। थर्ड बात, आपको कौन सी सब्जेक्ट कितने घंटे पढ़नी है वो मैं बताऊँ आपको। आपको मात्र दस दिन में प्रत्येक subject three hour three hour निकालनी है प्रत्येक सब्जेक्ट, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। प्रत्येक सब्जेक्ट तीन तीन घंटे आपको रेगुलर निकालने हैं दस दस दिन में। रेगुलर तीन तीन घंटे, कम से कम तीन तीन घंटे तो आपको तीनों सब्जेक्ट पढ़नी ही हैं। कॉन्सेप्ट वाइज कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ोगे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप हमें बता सकते हो, हम आपकी पूरी मदद करेंगे जो भी हमसे बनेगा। और वैसे भी हम आपको हमारे यूट्यूब चैनल के द्वारा अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं और अच्छे से अच्छा कंटेंट देते भी हैं। फिजिक्स की बोल, आप फिजिक्स की बोलते हो तो हम फिजिक्स की इंग्लिश में क्लास भी लगा रहे हैं। फिजिक्स की राधा मोहन सर के द्वारा आपको फिजिक्स की क्लास इंग्लिश में भी दी जा रही है हमारे यूट्यूब चैनल के द्वारा। केमिस्ट्री और बायोलॉजी भी आपको रेगुलर दिया जा रहा है। और मैंने आपको वहाँ पर नेक्स्ट फाइव से सिक्स ईयर के क्वेश्चन पेपर भी प्रोवाइड कर दिए हैं आपको। पाँच से छः साल तक के क्वेश्चन पेपर भी प्रोवाइड कर दिए व्हाट्सएप और टेलीग्राम पे। अगर आपने नहीं लिए हो तो आप हमसे संपर्क कर लें, हम आपको वहाँ प्रोवाइड कर देंगे, पर्सनल भी प्रोवाइड कर देंगे। चौथी बात, रही बात किसकी कि बीएससी नर्सिंग entrance exam तेईस तारीख की डेट है तो तेईस को ही होगा या आगे बढ़ेगी, डेट पोस्टपोन्ड होगी, तो इस बारे में बात करते हैं। जो आपका बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम है वो तेईस जनवरी को होगा, इतना सबको पता होगा कि तेईस जनवरी को होगा। अब बहुत बहुत से स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं, रोज़ कमेंट करते हैं, कमेंट कर करके परेशान कर देते हैं, इसीलिए हमको ये वीडियो बनाना पड़ा। उनकी राह पर ही हमने ये वीडियो बनाया है। बोले सर आप एक वीडियो और बना दो, आपका जो बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम है वो तेईस जनवरी को ही होगा, तेईस जनवरी को ही होगा, कोई चांस नहीं है पीछे हटने का। हाँ, अगर चांस बनता है, जैसे कोरोना कोरोना अगर ज़्यादा बढ़ता है तो तेईस के बीस के बाद जैसे कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो हम आपको जैसे ही बता देंगे, बट अभी कोई चांस नहीं है। आपका जो बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम है वो तेईस जनवरी को ही होगा, तेईस जनवरी को ही होगा, बिल्कुल तेईस जनवरी को ही होगा आपका जो बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम है। और पांचवी बात ध्यान देने योग्य बात है कि किसी भी स्टूडेंट को डिमोटिवेट होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बहुत से स्टूडेंट ऐसे डिमोटिवेट हो रहे हैं कि पढ़ाई छोड़ रहे हैं कि हमारी तो डेट पोस्टपोन्ड होगी तो पढ़ाई क्या करना, आराम से कर लेंगे। तो इस इस ब्लेम में बिल्कुल ना रहें, क्योंकि आपकी जो बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम है वो काफ़ी नज़दीक आ चुकी है, यानी आपके पास ग्यारह दिन बचे हैं। ग्यारह दिन मान के चलो आप, ग्यारह दिन बचे हैं आपके पास। तो ग्यारह दिन में जितना हो सके जितना टाइम निकालो बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करने में, ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ जाओ, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने में जुड़ जाओ। जो पहले पचास परसेंट मेहनत कर रहे थे वो अब सौ परसेंट मेहनत करो। तो आपको डिमोटिवेट तो होना ही नहीं है बिल्कुल, क्योंकि जब हमने बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम दिया था तो ऑनलाइन मोड में दिया था। आपको क्या अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर ऑफलाइन मोड में मिल रहा है देने को। हमको तो ये भी पता नहीं था कि लैपटॉप कैसे चलाते हैं, क्या करना होता है, क्या करना नहीं होता है, बट आपको तो हम इतना सजेशन दे रहे हैं कि बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम में क्या करना होता है, क्या सारी चीज़ें बता रहे हैं, सभी चैनलों द्वारा आपको नोट जानकारी दी जा रही है। तो इसीलिए आपको बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं होना है। और जो आपका बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम है वो ऑफलाइन होगा, तो आपको कोई प्रॉब्लम लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बिल्कुल। बहुत से स्टूडेंट कमेंट भी कर रहे थे कि सर कोरोना की गाइडलाइन आई है तो इसमें दे रखा है कि तीस जनवरी तक, तीस जनवरी तक कॉलेज और स्कूल बंद रहेंगे, तो हमारी बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम भी पोस्टपोन्ड होगी। तो अभी ऐसा कुछ नहीं है, आपकी बीएससी नर्सिंग entrance exam postpone नहीं होगी। देखो मैं नोटिफिकेशन बता देता हूँ आपको, जो आज राजस्थान सरकार द्वारा डाला गया नोटिफिकेशन है वो उसमें दे रखा है। देखो, कोरोना को लेकर सरकार की नई गाइडलाइन, तो यहाँ पर देख सकते हो आप, कोरोना को लेकर सरकार की नई गाइडलाइन। बारहवीं तक बारहवीं तक स्कूल प्रदेश में बंद, तीस जनवरी तक बंद रहेंगी स्कूलें, कॉलेज एवं विश्वविद्यालय, पचास फीसदी रहेंगी उपस्थिति। साथ साथ ही विवाह समारोह में घटनाओं मेहमानों की संख्या तीस जनवरी तक केवल पचास लोगों समारोह में ही शामिल किए जाएंगे। तीस जनवरी तक सौ लोग हो सकेंगे शामिल। तो इसमें कहने का मतलब ये है दोस्तों, इस पूरी जो गाइडलाइन है राजस्थान सरकार द्वारा ये गाइडलाइन दी गई है, इसमें कहने का मतलब ये है कि जो ट्वेल्थ क्लास तक के स्कूल हैं वो प्रदेशों में बंद कर दिए गए हैं, यानी शहरी इलाकों में बंद कर दिए गए हैं, ग्रामीण इलाकों में वो स्कूल खुले हुए हैं। अभी तीस जनवरी तक बंद रहेंगी स्कूलें, मतलब तीस जनवरी तक स्कूल और कॉलेज बंद रहेंगे, यानी पचास फीसदी ही रहेगी उपस्थिति। कॉलेजों में जो विश्वविद्यालय होते हैं उनमें पचास फीसदी ही स्टूडेंट जाएंगे, यानी पचास परसेंट जाएंगे। तो आपको बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं होना है, क्योंकि जो आपकी एग्ज़ाम है वो फिक्स है तो फिक्स है, तेईस जनवरी को ही होगी आपकी एग्ज़ाम। तो इसलिए इन चीज़ों पे ध्यान मत दो। बहुत से स्टूडेंट इन चीज़ों को देखकर डिमोटिवेट हो रहे हैं, इन चीज़ों को देखकर आपको डिमोटिवेट नहीं होना है बिल्कुल भी, क्योंकि आप डिमोटिवेट हो, डिमोटिवेट एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है व्यक्ति की, डिमोटिवेट तो होना ही नहीं है, क्योंकि डिमोटिवेट जिस जगह आप हो गए उस जगह आपका खात्मा हो गया समझ लो। तो आपको बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं होना है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो कमेंट करें और लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने अदर फ्रेंड को शेयर करें। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, कमेंट में आप बोल सकते हो, हम आपका कमेंट में तुरंत रिप्लाई देते हैं। ऐसा नहीं है हम किसी भी स्टूडेंट का रिप्लाई नहीं दिया हो, हर स्टूडेंट का रिप्लाई मिलेगा, हर स्टूडेंट का रिप्लाई देते हैं प्रत्येक का, चाहे वो टेलीग्राम हो, चाहे व्हाट्सअप हो, चाहे यूट्यूब हो, कहीं पर भी हो, आप कमेंट कर देना, हम आपका तुरंत रिप्लाई देंगे। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thanks for watching.